आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ आगरा का ताजमान दोस्तों आप देख सकते हैं आगरा का ताजमान के इंट्री वाली एरिया है यहां से इंट्रीप्स करते हैं दोस्तों मुगल साहज यहां की छे बीबिया थी उनमें सच्छे जादा मुखबत साहज यहां में मुम्ताज कुख गया करते थी इसलिए उनकी आदों में ताजमान को बनवाया गया दोस्तों ताजमान की पहली ख्यासियत जो इसमें ताजमान में सग्मरमर के पत्थर यूज किये गए हैं वह Maqara Na général से लைगे हैं ताजमान बनाने वाले मज्दूरों के हाथ कटिफा दिए गएं बलकि ऐसा नहीं हुए इन मज्दूरों का हाथ कटवानी के बजाए उन्हें नज़रबंद कर दिया गया है दोस्तों ताज महल की सबसे खुब सबसे खास बाते हैं यह दिन में तीन बार कलर चेंज करता है दिन के सुबह के टाइम पे ब्लैक दोपार के टाइम पे वाइट एंड साम के टाइम पे गोल्डन कलर ने नजर आता है दोस्तों यह ताज महल का बुजू खाना है इसके सामने देख सकते हैं आपके सामने मस्जीत है यहां सुक्रवार की दिन नवाज अलगी आती है यहां सुक्रवार की दिन ताज महल बाहरी पभलिक के लिए बंद किया जाता है कर दोस्तों यह ताज महल का बैक साइट करना जारा आप देखते हूंगे इसके पीछे आप देखेंगे जश्ट बांडी के पीछे देखेंगे ताज महल पीछे देखेंगे ताज महल कि जमना नदी बहती हुई बहुत ही कलकल धाराओं से बहती हुई विसांतिमावल से बहुत ही अच्छा प्यारा नजारा लगता है यहां पे अगर आप कभी भी उत्तव देखेंगे आगरा डिश्टिक आते हैं यहां पे आगरा में ताज महल आना जरूर तो दोस्तों कैसे लगा हमारा वीडियो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और कोमेट करके जरूर बताइए कि ताज महल की हमारी वीडियो कैसी लगी और लाइक करिये कोशन करिए अगर कोई भी कमी रहे गए हो तो उसके लिए भी कुमेंट करिए ताकि हम आने वाले वीडियो में अच्छे से अच्छे तरीके से वीडियो को अपडेट करते हैं